जय हिंद दोस्तों, देखिए इस वीडियो में किस तरह से शहीद जवान की माताजी अपने बहादुर बेटे धर्मेंद्र यादव को खोने का विलाप कर रही है। दिल दहलाने वाला यह वीडियो शहीद जवान धर्मेंद्र यादव का है। शहीद जवान धर्मेंद्र यादव को नमन करता हूँ। उड़ीसा में नक्सलियों से लोहा लेते हुए रोहतास का जवान शहीद। गांव में सूचना मिलते ही गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र में मातम परस गया है। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। साथियों, हम आपको बताते चले कि छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में सीमा सुरक्षा बलों की नक्सलियों से मुठभेड़ हो गई थी, जिसमें सीआरपीएफ के तीन जवान शहीद हो गए थे। जानकारी के मुताबिक मंगलवार को छत्तीसगढ़ में सीआरपीएफ के उन्नीस बटालियन के जवान रोड ओपनिंग पर ड्यूटी पर निकले थे, तभी जंगल में नक्सलियों ने अचानक फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें हमारे तीन जवान सीआरपीएफ के शहीद हो गए थे, जिसमें से एसआई शिशुपाल सिंह, एसआई शिवलाल सिंह और कांस्टेबल धर्मेंद्र सिंह नक्सलियों से लोहा लेते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए। साथियों, प्राप्त जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि मौके पर सौ से अधिक नक्सली मौजूद थे। शहीद धर्मेंद्र सिंह रोहतास जिले के विक्रमगंज के ओपी क्षेत्र के सरैया क्षेत्र के रहने वाले थे। दनवार के सरैया के लाल की शहादत की खबर सुनने के बाद उनके गांव में मातम परस गया। किसान पिता रामायण सिंह, बड़े पुत्र धर्मेंद्र सिंह वर्ष 2011 में सीआरपीएफ में भर्ती हुए थे। साथियों, उनकी पहली पोस्टिंग मोकामा हुई थी। उनके पिता रामायण सिंह किसान है तथा माता सामान्य गृहिणी है। पिता का कहना है कि गांव में खेती बाड़ी करके अपने बेटे को पढ़ा लिखा कर बीएसएफ में भर्ती कराया था। उनकी आंखों के आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। अपने बूढ़े पिता का सहारा छीन जाने का उन्हें काफ़ी दुख है, लेकिन अपने पुत्र के सर्वोच्च बलिदान पर उन्हें गर्व भी है। शहीद जवान की मां का रो रो कर बुरा हाल। साथियों, हम आपको बता दें कि उनकी मां बार बार बेहोश हो रही है। शहीद जवान की पत्नी आशा देवी अपना सुहाग खोने के बाद बेसुध हो जा रही है। आशा देवी की आंखों से आंसू रुकने के नाम नहीं ले रहे हैं। वहीं उनका 12 साल का पुत्र रोशन आठवीं क्लास में पढ़ता है, जबकि दसवीं क्लास में छोटी बेटी खुशी पढ़ती है। अपने पीछे शहीद जवान धर्मेंद्र यादव माता पिता और दो बच्चे और पत्नी को छोड़ गए हैं। उड़ीसा में नक्सलियों से लोहा लेते हुए धर्मेंद्र यादव शहीद हो गए हैं। साथियों, उनका पार्थिव शरीर सेना के विशेष वाहन से उनके पैतृक गांव कल लाया जाएगा।
साथियों, शहीद जवान धर्मेंद्र यादव का अंतिम संस्कार कल उनके गांव रोहतास में किया जाएगा, जहां सेना की टुकड़ी साथ मौजूद रहेगी और अपने साथी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा। भारत माता के बेटे धर्मेंद्र यादव को उनकी सेवाओं के लिए मेरा शत शत नमन और उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं। भगवान मां भारती के वीर सपूत शहीद जवान धर्मेंद्र जी की आत्मा को शांति प्रदान करें।